Good morning traders, welcome back to a new video. सुप्रभात, जय श्री राम, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम हल्का फुल्का फ्लैट ओपन हो रहे हैं। हल्का फुल्का फ्लैट मतलब थोड़ा गैप डाउन भी खुल सकते हैं, गैप अप भी खुल सकते हैं, अभी श्योरिटी नहीं है। आप गिफ्ट निफ्टी देखोगे तो 0.10 आपको ऊपर नजर आ रहा होगा, बट ऑलमोस्ट मान के चलो हम फ्लैट ही खुलने वाले हैं, यानी गैप डाउन भी संभव है और गैप अप भी है, वो भी यहाँ पे संभव है। अगर आप चैनल पर नए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक भी करना मत भूलिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप देखोगे ग्लोबल मार्केट का हालचाल तो कल डाउ जोन्स थोड़ा ऊपर गया था। अब ये थोड़ा ऊपर गया था मतलब हल्की सी ग्रीन कैंडल बनी थी गैप अप के बाद, ऐसा नहीं कि बहुत तगड़ी कोई रिकवरी आ गई है। अब जो ये वाला वीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अमेरिका के लिए भी। अगर आप देखोगे तो मैं आपको बताता हूँ, अमेरिका में आज जॉब ओपनिंग्स के डेटा आने वाले हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद अगर आप देखोगे तो कल के दिन पे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जीडीपी ग्रोथ रेट का डेटा आने वाला है और उसके बाद भी पीसी इन्फ्लेशन का डेटा आने वाला है। तो काफ़ी चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। जॉब ओपनिंग हो गया, यहाँ पर जीडीपी ग्रोथ रेट हो गया। इस दिन आप देखो तो चाइना का है मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई, अमेरिका का देखो कोर पीसी इंडेक्स का डेटा आने वाला है, पर्सनल इनकम, पर्सनल स्पेंडिंग, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा है जो इस वीक में आने वाले हैं। तो डेटा पॉइंट ऑफ व्यू से ना ये वीक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगले वीक में अमेरिका में होने वाला है प्रेसिडेंट का इलेक्शन, तो अमेरिका में ये जो दोनों वीक है ना वो बहुत तगड़े वोलेटाइल रहने वाले और काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। अगर ये दो वीक अमेरिका ऊपर टिक गया ना तो आप मान के चलो कि अमेरिका में और फॉल तो नहीं आने वाला, और अगर अमेरिका में और फॉल नहीं आएगा तो शायद इंडिया भी अपने आप को रोक ले, क्योंकि हम भी काफ़ी ज़्यादा गिरे हैं तो हम ठीक ठाक जगह पर अपने आप को रोक सकते हैं। बट अगर ये दो वीक में अमेरिका और गिरने लगा तो इंडिया नहीं रुक पाएगा और हम वापस से ब्रेकडाउन करके नीचे की तरफ आपको बढ़ते हुए नज़र आएंगे। तो ये दो तीन वीक्स, दो वीक्स आप मान के चलो, तीन भी नहीं, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। कल के दिन की अगर हम बात करते हैं तो अमेरिकन मार्केट हल्का फुल्का ऊपर गए थे, कुछ खास फर्क नहीं देखा। नैस्डैक तो लगभग फ्लैट ही था, गैप अप खुल के नीचे की तरफ गिरता हुआ आपको नजर आया। गोल्ड की बात करोगे, गोल्ड वापस से ऑल टाइम हाई के आसपास है। ऑयल में कल सबसे बड़ा चेंज आया था, ऑयल आपको कल पाँच छः परसेंट के आसपास नीचे गिरते हुए दिखा था। इसके पीछे की वजह क्या है कि लोग बहुत ज़्यादा ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कोई ना कोई रिटेलिएशन आएगा ईरान की तरफ से या फिर इसराइल और कुछ नए अटैक्स करेगा, बट कुछ भी हुआ नहीं वीकेंड में। वीकेंड पूरा शांत बीत गया, जिस कारण से मंडे को खुलते ही ये फॉल हमें देखने को मिला। वरना वीकेंड्स में उम्मीद थी कि चीज़ें जो है वो कहीं ज़्यादा बढ़ जाएंगी, इस चीज़ का डर था, लेकिन कुछ भी बढ़ा नहीं, तो इसलिए पाँच परसेंट आपको गिरता हुआ नजर आया यूएस ऑयल। यूएस ऑयल का गिरना हमारे लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये हमारे लिए अच्छी ही बात है, तो it's not a big of issue. अभी हम इस पर ध्यान नहीं दे रहे ज़्यादा। यूएस ऑयल पे अगर ध्यान देते तो मतलब देखो, यूएस ऑयल अगर एक बार पचहत्तर अस्सी के ऊपर चला गया ना, मतलब इस जोन में अगर यूएस ऑयल काम करने लगा, कच्चा तेल आप जो भी बोलो, तो हम इस पर ज़्यादा ध्यान देना स्टार्ट करेंगे। उससे पहले कोई ज़्यादा इशू नहीं है, आप पचहत्तर डॉलर से ऊपर मान के चलो, तो इसलिए इस पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं। ये थे कल के ग्लोबल मार्केट के हाल। अगर आपको मैं स्पेसिफिकली बताऊं तो फिर एक बार देख लेते हैं। तो ये देखो, ये फ्लैट है एशियन मार्केट, जो यूरोपियन मार्केट है वो भी ग्रीन में है। एशियन मार्केट मिक्स्ड आपको नजर आएंगे, कहीं कहीं पे रेड निशान पे है, हैंगसेंग और जापान हल्का फुल्का आपको ऊपर नजर आएंगे, बाकी सब आपको थोड़ा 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 यहाँ पे बेरिश ही नजर आ रहे हैं। तो कुल मिला जुला के मिक्स सा माहौल है, ऐसा नहीं कि बहुत बुलिश माहौल है आज के दिन पे। मिक्स्ड ओपनिंग हमें मिलेगी, हल्का फुल्का गैप डाउन भी खुल सकते हैं। एफ I D I data की अगर आप बात करोगे तो चीज़ें इंटरेस्टिंग हो रही है। कल मार्केट बहुत ऊपर गया था लेकिन इनकी सेलिंग कम नहीं हुई। इन्होंने तीन हज़ार करोड़ का ही माल बेचा है, एक हज़ार करोड़ का यहाँ पे खरीदा गया है। तो थ्री थाउजेंड करोड़ यहाँ पे इन्होंने सेल किया, मतलब ये कैश मार्केट की सेलिंग जो है ना वो कंटिन्यूसली हो रही है। बट इंटरेस्टिंग चीज़ जो हो रहा है वो यहाँ पे हो रहा है। कल के दिन अगर आप देखोगे ना तो छह सौ करोड़ का इन्होंने फिन निफ्टी, जो निफ्टी फ्यूचर है वो बाई किया और दो हज़ार करोड़ का bank nifty फ्यूचर बाई किया। तो कल लगभग आप मान के चलो कि तीन हज़ार करोड़ के आसपास, थ्री थाउजेंड करोड़ के आसपास फ्यूचर में इन्होंने बाइंग करी है और जिसमें ज़्यादा इन्होंने bank nifty के फ्यूचर्स खरीदे हैं। एफ I I's की मैं बात कर रहा हूँ, मतलब वो आप एक तरीके से मान लो सेल की पोजीशन कम कर रहे हैं। उन्होंने बहुत ज़्यादा शॉर्टिंग कर दी थी मार्केट को, बहुत ज़्यादा सेल कर दिया था, तो अपनी सेल की पोजीशन जो है वो रिड्यूस कर रहे हैं, वापस वो फ्यूचर को बाय कर रहे हैं। तो अभी जो एफ I I's है ना वो उतने ज़्यादा बेरिश नहीं है मार्केट को लेके कि एकदम पूरा फुल्ली बेरिश हो, नहीं, उन्होंने अभी थोड़ा सा जो स्टैंड बना लिया वो न्यूट्रल टू बेरिश बनाया। बुलिश अभी भी कुछ भी नहीं है, वो ये बुलिश मान के नहीं चल रहे हैं, उनका जो स्टैंड है वो न्यूट्रल टू बेरिश है अभी फिलहाल। जो सेलिंग आ रही है ना वो सेलिंग आ रही है प्रोफेशनल ट्रेडर्स की तरफ से। देखोगे कल के दिन पे इन्होंने, अगर मैं आपको फ्यूचर्स का डेटा बताऊं, फ्यूचर्स का डेटा कहाँ गया, तो इंडेक्स फ्यूचर का डेटा देखोगे आप तो कल इन्होंने नाइन थाउजेंड जो कॉन्ट्रैक्ट थे वो इन्होंने सेल किया। तो ये ठीक ठाक अमाउंट होता है जो नाइन थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट। तो ये हमारे पास F I D I data था। ठीक ठाक ही कंक्लूजन यही निकला कि एफ I I जो है वो मार्केट को लेके उतने बेरिश नहीं है अभी, बट जो प्रोफेशनल ट्रेडर्स हैं वो काफ़ी बेरिश हो रखे हैं और इन्हीं इन्हीं दोनों के बीच में लड़ाई चल रही है। कल आप निफ्टी का चार्ट देखते तो काफ़ी ऊपर नीचे ऊपर नीचे हम कर रहे थे, बट इवेंचुअली ऊपर नीचे करने के बावजूद भी ना ये आपको निफ्टी का चार्ट मिलेगा। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि बहुत सारे जो म्यूचुअल फंड वाले या जो फंड हाउसेस हैं उन लोगों का भी यही बेट है कि अब टाइम है बैंकिंग सेक्टर के अच्छा परफॉर्म करने का। आईसीआईसीआई बैंक का कल रिजल्ट बढ़िया आया था और एचडीएफसी का रिजल्ट पहले भी बढ़िया आ चुका है। तो ये दोनों जो मेन बैंक है आईसीआईसीआई एंड एचडीएफसी, इनके रिजल्ट्स अच्छे आए थे और इनके अच्छे रिजल्ट्स के कारण ना bank nifty में वो प्रेशर दिख नहीं रहा। तो अभी क्लियरली निफ्टी फिफ्टी ज़्यादा बेरिश है as compare to Nifty bank. Nifty bank अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। देखो अब होल्ड कर पाता है नहीं कर पाता है बात की बात है, क्योंकि प्रेशर बिल्डअप होगा तो बैंक्स भी गिरेंगे ही। ऐसा नहीं कि बैंक्स बहुत बढ़िया है इंडिया के, ज़बरदस्त परफॉर्म करते हैं हमेशा, बैंक्स में भी गिरावट आएगी, लेकिन अभी फिलहाल bank nifty अच्छा परफॉर्म कर रहा है, अपने आप को होल्ड कर रहा है। bank nifty से ज़्यादा यहाँ पे हमें निफ्टी में प्रेशर नज़र आ रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टॉप से लगभग एट परसेंट के आसपास आपको फॉल दिखेगा और यहाँ पे जो फॉल है वो लगभग आपको छः परसेंट के आसपास ही दिख रहा होगा। अभी अगर करंट पोजीशन की देखोगे, बॉटम टू बॉटम देखोगे तो ये भी आठ परसेंट के आसपास गिरा है। तो कुल मिला जुला के ये सिचुएशन आज फिर निफ्टी के एक्सपायरी है तो उसको देख लेते हैं आपको कैसे ट्रेड करना है, कैसे क्या करना है, उसके बाद बात करेंगे। अच्छा, डेली चार्ट में कल ये मत सोचो कि बहुत तगड़ी बाइंग आ गई। आप देखो ना, एक रैंडम डोजी कैंडल बनी है अभी, तो कुछ भी ये बाइंग नहीं है। मार्केट इस तरीके से गिर रहा है, इस तरीके का चैनल बना के मार्केट गिर रहा है। तो ये चैनल का ही एक हिस्सा था। मैं पंद्रह मिनट के चार्ट में आपको ये चैनल दिखाता हूँ। ऐसा कुछ मार्केट में चैनल का फॉर्मेशन हो रहा है, तो ये नहीं कि बहुत तगड़ी बाइंग आ गई, मार्केट बुलिश हो गया, मार्केट ऊपर निकल जाएगा। जब तक मार्केट स्विंग्स को ब्रेक ना करे ना, तब तक मार्केट ऊपर नहीं जाएगा। सेलर्स कभी भी एंटर कर लेते हैं। देखो एक बार आप अपने आप को ये पहले मान के चलो कि आप अपने आप को समझा लो कि मार्केट डाउन ट्रेंड में है, और डाउन ट्रेंड में क्या होता है कि मार्केट में लोअर हाइज लोअर लोज बनते हैं, तो जो रेजिस्टेंस है सेलिंग है ना वो बहुत शार्प आती है। तो जब तक वापस स्विंग ब्रेक होके ट्रेंड चेंज ना हो जाए ना, तब तक आप बॉटम से बुलिश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि एक, एक कहावत होती है कि फॉलिंग नाइफ आपको नहीं पकड़ना चाहिए। मान लो ये चाकू ऐसे नीचे की तरफ गिर रहा है और आप इसको ऐसे पकड़ते रहोगे तो आपके हाथ को ही कटना है। तो फॉलिंग नाइफ को मत पकड़ो, आने दो नाइफ को, स्लो होने दो, घूमने वगैरह दो, फिर आप जाके उसको मतलब मान लो कि ट्रेंड चेंज हो रहा है। आप गिरते हुए बाजार को पकड़ने की कोशिश करोगे और गिर गया तो फिर हाथ कटना ही है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे हम। बाकी कल के दिन बाइंग बहुत अच्छी आई थी, मार्केट थोड़ा सा गैप अप खुला था हल्का फुल्का नीचे, और यहाँ से काफ़ी अच्छी खासी बाइंग आपको देखने को मिली थी। वोलेटिलिटी देख रहे हो आप, ये मार्केट यहाँ पे ऊपर गया और फिर गिर गया, और फिर यहाँ पे इतना ऊपर गया फिर गिर गया नीचे की तरफ, फिर इधर ऐसे ऊपर जा रहा है फिर फॉल कर जाए। तो मतलब बायर्स और सेलर्स के बीच में तगड़ी लड़ाई चल रही है, और वो हमें दिख भी रहा था। वो F I versus professional traders ही हो रहा था। एफ आई चाह रहे थे कि मार्केट गिरे ना, और प्रोफेशनल ट्रेडर्स ने बेरिश पोजीशन बना रखे थे, जो अभी मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है। चलिए अब चार्ट पे चल, अच्छा स्टॉक के बारे में बता देता हूँ आपको मैं। आप देखोगे तो आज रिजल्ट आने वाला है Maruti Suzuki, Cipla, Adani enterprises, Adani port, Canara bank, S B I card, इन सब के रिजल्ट्स आज आने वाले हैं। भारती एयरटेल का रिजल्ट है, प्रॉफिट तेरह परसेंट डिक्लाइन हो गया, रेवेन्यू सात परसेंट बढ़ा है लेकिन प्रॉफिट घट गया इनका। एबिटा जो है वो टेन परसेंट के आसपास बढ़ा है, मार्जिन हल्का फुल्का एक्सपैंड किया है। कैसा रिजल्ट है? मिक्स रिजल्ट है। क्या रिजल्ट, क्या मार्केट का क्या रिएक्शन आएगा नहीं मालूम, वो आपको देखना पड़ेगा। फेडरल बैंक का प्रॉफिट दस परसेंट बढ़ा है, जे एस डब्ल्यू का, टाटा टेक्नोलॉजी का one point nine percent profit drop कर लिया है, रेवेन्यू टू पॉइंट टू परसेंट बढ़ा है। आप देख लेना यार, मैं बार बार कहता हूँ कि इंडिविजुअल स्टॉक्स में मैं ज़्यादा एनालिसिस करके आपको नहीं बताता हूँ, क्योंकि मैं इंडिविजुअल स्टॉक्स नहीं ट्रेड करता हूँ। तो अगर आप इंडिविजुअल स्टॉक्स ट्रेड करते हो तो प्लीज़ जाके अच्छे से रिसर्च कर लिया करें, और अगर आप मेरी बात मानो तो रिजल्ट्स के बेसिस पे स्टॉक मत ट्रेड करिए, स्टॉक ट्रेड करिए बेस्ड अपॉन द रिएक्शन. अगर आपको ऊपर जाता हुआ दिख रहा है तो आप ट्रेड बना सकते हो, नहीं तो कोई भी ज़रूरत नहीं है ट्रेड्स वगैरह लेने की। ये हमारा डेटा था स्टॉक रिलेटेड, और भी कुछ खास नहीं है। टाटा पावर ने शेयर परचेज के एच पी एल के साथ किया कि 40% स्टेक करेंगे टाटा पावर। I T services को, इन्फोसिस को मिला है ऑर्डर, कुछ मिला है एक्विजिशन। अच्छा, इन्फोसिस ने एक्विजिशन कंप्लीट कर लिया है। तो देखो क्या रिएक्शन रहता है। IT sector में मिक्स था कल के दिन पे, बैंक पॉजिटिव थे, IT sector mix था। आज फिन निफ्टी की एक्सपायरी थी, तो फिन निफ्टी का चार्ट देख लेते हैं फटाफट, आप कैसे इसको ट्रेड कर सकते हो। तो देखिए सबसे ज़रूरी बात क्या है ना कि अगर हम गैप अप वगैरह खुलते हैं या फिर मान लो फ्लैट खुल के ऊपर जाने की कोशिश करते हैं ना, तो इस रेंज के बीच में ना तो आप बड़ी मोमेंटम एक्सपेक्ट ही मत करो। ये वाली जो दोनों रेंज बनी हुई है, मतलब नीचे की तरफ आप मान लो twenty three thousand six eighty, six seventy, सेवन हंड्रेड मान लो, twenty three thousand seven hundred, और ऊपर की तरफ आप twenty four thousand one hundred मान लो, आप twenty four thousand one hundred तक आप मान के चलो, twenty four thousand fifty तक। इसके बीच में बड़ी मोमेंटम आपको एक्सपेक्ट नहीं करनी है। इस एरिया में आपको दोनों तरफ मोमेंटम दिख सकती है, मतलब डायरेक्शनल मूव नहीं मिलेगा, मार्केट ऐसे टाइम पास करते रहेगा, क्योंकि ऊपर वाला जो एरिया है वो रेजिस्टेंस है आपके लिए और ये वाला यहाँ पे गैप फिलिंग का सपोर्ट है, तो इसलिए यहाँ पे दोनों तरफ के मोमेंटम आपको दिखेंगे और शायद मार्केट साइडवेज हो जाए। कल का मार्केट काफ़ी बेकार था, कल मेरा रेड में ही लॉस में ही क्लोज हुआ है कल का दिन। कल के मार्केट में कोई मोमेंटम ही नहीं था, मतलब मैं सुबह सुबह वाला जो निफ्टी फिफ्टी का मोमेंटम था अगर आप उसको छोड़ दो तो और कोई मोमेंटम आपको मिला नहीं कुछ खास। तो मैं मिड कैप में भी मोमेंटम ढूंढ रहा था, वहाँ भी नहीं मिला, bank nifty में भी मोमेंटम नहीं मिला, और सुबह सुबह निफ्टी ने ट्रैप किया था एक सेलिंग साइड में, तो वो सेलिंग साइड में मैं ट्रैप हो गया था और उसके बाद जो पूरा अपसाइड वाली रैली आई तो वो पूरा रैली मैंने मिस कर दिया ऊपर की तरफ। वो बाद में मिड कैप में दो दो अटेम्प्ट करे थे और तो वो भी नहीं चला। तो कल का दिन ठीक ठाक बेकार था मेरे लिए। बाकी देखते हैं आज क्या होता है। देखो ये महीना एंड होने वाला है और थोड़ी सी वॉलेटिलिटी बढ़ने वाली है। अमेरिका का भी रीज़न है, बीस नवंबर वाला भी रीज़न है, तो आराम से ट्रेड करेगा कोई ऐसे मतलब ट्रेड करना छोड़िए मत, बट आराम से ट्रेड करेगा, ठीक है। अगर आप लेवल्स देखोगे तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का हाई ब्रेक होने के बाद ही कोई अच्छा मोमेंटम एक्सपेक्टेड है। बाकी इस दोबारा बता रहा हूँ, इस रेंज के बीच में वॉलेटिलिटी रहेगी, दोनों साइड आपको मार्केट मूव करता हुआ दिखेगा, एक्सट्रीमली वॉलेटाइल भी हो सकता है। अब मान लीजिए यहाँ कहीं खुल के मार्केट इस गैप फिलिंग वाले लेवल को ब्रेक डाउन करके गिरने लगता है, तब जाके थोड़ी सेलिंग एक्सपेक्टेड है कि थोड़ा फास्ट सेल ऑफ आए, मार्केट इस कहीं लेवल तक आए और फिर बाद में गिरे तो लेवल टू लेवल्स काम करेंगे और मे बी मार्केट फॉल करते हुए बॉटम तक आ सकता है, मे बी आ सकता है। बाकी मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आज वो भी वॉलेटिलिटी ही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ऐसे कोई डायरेक्शनल मूवमेंट एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। बाकी देखते हैं क्या होता है। ऊपर की तरफ अगर आप देखोगे तो ये वाला लेवल कल का हाई वगैरह अगर ब्रेक होता है तो मार्केट ऊपर हल्का फुल्का जा सकता है। ऊपर की तरफ इसका आप डेली चार्ट देखो ना, मतलब पंद्रह मिनट का चार्ट दिखा दो आपको, तो एज सच आप देख रहे हो ना कि एक रेंज के बीच में फंसे हुए हैं, तो ऐसे ऊपर का भी कोई कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है किस लेवल से हम अपसाइड का सोचना शुरू करें। ये ट्रेंड लाइन आ रही है ऊपर की तरफ, तो आराम से ट्रेड करेगा। बाकी मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा। प्लान सिंपल है कि मार्केट मोस्ट प्रोबेबली वोलेटाइल रहेगा, थोड़ा देर वेट करने के बाद अगर कोई डायरेक्शनल ट्रेंड दिख रहा है तभी ज़्यादा एग्रेसिवली ट्रेड बना, नहीं तो एग्रेसिव ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है। साइडवेज या वोलेटाइल मार्केट मान के आप छोड़ सकते हो, अपना कैपिटल बचा सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा। डेटा के हिसाब से आप देखोगे तो चौबीस हज़ार पे तगड़ी कॉल राइटिंग हो रखी है, चौबीस हज़ार एक सौ पे भी तगड़ी कॉल राइटिंग हो रखी है। तो ये ऊपर वाला जो पूरा जोन है ना, इधर कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं, तो आसानी से आपको ऊपर जाने नहीं देंगे। सौ सौ पॉइंट के डिफरेंस में इतना तगड़ी कॉल राइटिंग हो ना, तो ऊपर जाना आपके लिए मुश्किल होने वाला है। जो नीचे की तरफ पहला जो सपोर्ट है वो twenty three thousand seven hundred पे आपके लिए। अगर उसका मतलब देखो ये सब लेवल ब्रेकडाउन होते हैं तो तेईस सात सौ आ सकता है, गैप फिलिंग वाला लेवल जो ब्रेकडाउन हुआ तो। और अगर वो भी ब्रेकडाउन होता है तो आप ये बॉटम टेस्ट कर सकते हैं जो twenty three thousand five hundred का लेवल है, और यहाँ पर आपके लिए एक सपोर्ट आप बनता हुआ दिख रहा है जहाँ पे मार्केट रुक सकता है। ये हमारी फिर निफ्टी की एनालिसिस थी। अगर आप निफ्टी फिफ्टी देखते हो तो ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है। निफ्टी फिफ्टी के चार्ट में कल अच्छी खासी बाइंग आई थी, हमने जो ये वाला फॉल था ना पूरा उसको कवर कर लिया और यहीं कहीं पे आके खड़े हैं। तो आज के दिन पे इस रेंज के अंदर ही खुल रहे हैं, तो थोड़ा सा मान के चलो अगर यहाँ कहीं खुलते हैं हल्का फुल्का गिर सकते हैं, फिर सपोर्ट लेके ऊपर उठ सकते हैं।
डायरेक्शनल मूवमेंट के चांसेस कम है, अगर आते हैं तो वो काफ़ी ईजी रहेगा ट्रेड करना। तो मान के चलो कि साइडवेज वोलेटाइल रहेगा, डायरेक्शनल मूव आ गया तो बढ़िया है, ट्रेड कर लेंगे आराम से उसको। यही आज का trading प्लान है। बाकी कुछ रात तो मैं टेलीग्राम पे जरूर अपडेट कर दूंगा। चैनल सब्सक्राइब करके टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, नीचे कमेंट सेक्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। बेस्ट ऑफ लक एवरीवन। आराम से ट्रेड करेगा, कोई भी हड़बड़ी या गड़बड़ी करने की ज़रूरत नहीं है, आराम से ट्रेड करेंगे। Thank you for watching the video.